मुरदबार नगनिगम के एक बाट पार्षद ने अगामी MLC चुनाव में होने वाली खरीद फरोद का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वारेल करते वे इस चुनाव की पोल खोल कर रग दी है वीडियो वारेल करने वाले पार्षद का आरोप है कि उन्हें कुछ गिफ्ट और मिठाई बेज कर पूर्व की सपा सरकार में केबिनेट मंत्री रहे और वर्तमान में अमरोहा नगर विधायक महभूब अली खरीदने का प्रयास करने में लगे हैं मुरदबाद में नगर नीगम से भाजपा के वाट पार्षद आज दिवाकर ने अपने सोशल मीडिया पेज फेस्बुक पर स्वैम द्वारा बनाया गया एक वीडियो अपलोड किया है इस वीडियो में साफ नजर आ रहा है और वाट पार्षद बता भी रहे हैं कि दानिश नाम का एक व्यक्ति एक शौल और मिठाय का डिबबा लेकर पूर्व केबिनेट मंतरी महभूब अली का संदेश लेकर पहुंचा है वाट पार्षद का सीधे तोर पर आरोप है कि इसी तरह से सपाव विधायक अन्य भाजपा पार्षदों को भी खरीदने का प्रयास करने में लगे हैं इस वीडियो के सच्चाई जानने के लिए जब हमने वाट पाषद अजी दिवाकर और फजादुकर से संपर्क किया तो वो बात करने के लिए तयार हो गए और उन्होंने केमरे के सामने आकर भी अपनी पूरी बात दोहरा दी और सीधे तोर पर अम्रोहा विधायक पर खरी लिए पर शौर्डी बात हैं क्या नाम तुमारा दानिश और एक मिठाई और यह मिठाई और यह बड़े खुशी की बात है यह महबू वाली जो हमारे विधायक जी है जो MLC की तियारी कर रहा है उनके सुजने से यह यह लेका आए इनके लिए मैं बहुत्यांता पर्टी का मेरी तरफ से आप इसे ले जाएं तो पलच्छा है क्योंकि मैं इस मिठाई यो इसको नहीं रखूँगा क्योंकि मैं जानता हूँ राजनीतिक पार्टी से हूँ हम भार्जिंदा पार्टी के सिपाई कभी चूपने वाले नहीं है और रियल में आपको बताओं कभी भी ये बात होनी चाहिए कि हमें जब किसी मन और विचारों कि हम लोग तुलना मिठाई से शॉल से पैसों से करेंगे तो हमारे विचार नहीं पता सकते हैं क्योंकि हम उस पार्टी के सिपाई हैं जो हमें तभी कोई भी दूसरी पार्टी खरीद ने सकती हैं तो यह महभू वाली जी को वापिस लेदेना और उन